कहीं भी जहाँ भाजपा की सरकार नहीं है वहाँ वो लोग तो चाह ही नहीं रहे कि सरकार चले, लेकिन जैसे ही उनको लगा कि अब विपक्ष एकजुट हो गया तब वो डरे हुए हैं। अब वो डर करके इतना उलझुल काम कर रहे हैं, जैसे अभी विजय सिन्हा का कोई मतलब कोई सर पर उनको कहने का है। सुबह उठते हैं, जो मन में आता है, चूंकि उनको लग रहा है कि भाई ऊपर से ऊपर के जो उनके आका लोग हैं वो खुश तभी होंगे जब कुछ अलर बलर बयान देंगे। तो
नमस्कार, मैं मनीष और आप देख रहे हैं ek news24। हमारे साथ मौजूद हैं भाकपा माले के विधायक संदीप सौरभ जी। संदीप जी, आप लोग विधानसभा में मुद्दे को उठाए थे कि नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी की दर्जा दी जाए, साथ ही साथ जो डोमिसाइल नीति जो है उसको वापस लिया जाए, लेकिन ना डोमिसाइल नीति वापस हुई और ना राज्यकर्मी का दर्जा मिला। क्या कहेंगे आप?
ये राज्यकर्मी का दर्जा को लेकर के पूरे बिहार में आंदोलन चला है और सरकार ने कहा था कि विधानसभा सत्र के बाद बात होगी, तो अभी तो बात करने की बात हो रही है। मेरे ख्याल से पाँच को सब आप लोग ही बता रहे थे कि पाँच तारीख को कोई बैठक है, तो उस बैठक में हमें उम्मीद है कि पॉजिटिव रिजल्ट आएगा और राज्यकर्मी के दर्जा के लिए सरकार तैयार होगी।
चाहे तो आपके जितने भी विधायक महानंद जी हों या फिर महबूब आलम जी, लगातार ये लोग कह रहे थे कि सरकार जो है सोलह तारीख को जो बैठक की डेट घोषित तय की है उसी दिन निर्णय हो जाएगा, लेकिन आखिर इतना दिन समय क्यों लगा कि अभी तक सरकार निर्णय नहीं?
चौदह तक सदन चला, उसके बाद बेंगलोर में महा विपक्ष की मीटिंग थी। आप देख ही रहे हैं कि इस बीच में केंद्र सरकार भी कुछ कुछ कर रहा है, क्या कर रहा है आप लोग जानते होंगे। कहीं भी जहां भाजपा की सरकार नहीं है वहां वो लोग तो चाह ही नहीं रहे कि सरकार चले। हमेशा जो विपक्ष की लोग हैं उनके ऊपर ईडी सीबीआई करके परेशान करना है, तो ये सब भी बीच में बहुत चला है।
अभी अगर बात की जाए तो इंडिया और एनडीए का काफ़ी ज़्यादा चर्चा चल रहा है। कुछ लोगों का ये कहना है कि नाम बदल लेने से कुछ खास प्रभाव पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि अगर कोई गरीब व्यक्ति या कोई जो अनपढ़ व्यक्ति अपना नाम कलेक्टर रख लेगा तो वो कलेक्टर से नहीं हो जाएगा।
नहीं होगा, नहीं होगा।
तो क्या कहेंगे?
तो ये भाजपा को ना समझना चाहिए। आप देखिए कि कितना नाम बदला इन लोगों ने, कितने सड़कों का नाम बदला, कितने जगहों का नाम बदला, इलाहाबाद का नाम बदल दिया, मुगल सराय का नाम बदल दिया, बदला ना जी।
लेकिन आप लोग तो पार्टी का हम्म,
तो नाम बदलने से क्या हो गया, वहां तो अरबों रुपए खर्च हो गए।
हम्म,
एक मुगल सराय स्टेशन का नाम बदल देने से कितना पैसा खर्च हुआ, कोई आइडिया किसी को है? लोगों को लगता है कलम पे लिख दिया बस हो गया, ऐसा नहीं है। सारे कंप्यूटर में घुस करके जो वेबसाइट है वहां पे जा करके उसको चेंज करना पड़ता है, सारे बोर्ड्स बदलने पड़ते हैं, सारे दुकानदारों दुकानदारों का जो बोर्ड लगा होता है उसको पर्सनली लोग बदलते हैं, सारे सरकारी डिपार्टमेंट में वो बदलता है। वो बहुत खर्चीला चीज़ है। क्यों किया बीजेपी ने? किया ना, एक मकसद से किया, क्योंकि मुगल सराय में उनको मुगल दिख रहा था, उनको तो मुसलमानों से नफरत है, तो नफरत मुसलमानों से है, इसलिए देश भर में नाम बदल रहे हैं। और अगर कोई अलायंस, जो नया अलायंस बना है, वो अपना नाम बना रहा है, कुछ नया नाम रख रहा है, तो इनको आपत्ति उस बात पे है। और इंडिया नाम से क्या आपत्ति है भाई? आपकी तो सारी योजनाएँ जो चलती है, जितना झूठ और फरेब करके आप लोगों ने किया है, बीजेपी ने किया है, वो सब नाम तो इंडिया से है। मेक इन इंडिया, भले ही उसके चलते इंडिया में कुछ निर्माण हुआ हो या ना हुआ हो, मेक इन इंडिया नाम रख दिया। स्टार्टअप इंडिया, क्या स्टार्टअप कर दिया, कौन कंपनी स्टार्टअप टिका हुआ है आज के समय में? Stand up India, incredible India, तो ये सब है जो एकदम समझिए कि डिमोरलाइज असल में बीजेपी हो गई है। उनको लग रहा था कि चलिए भले ही युवाओं का रोजगार न दें, भले ही सब शिक्षा महँगा कर दे, भले ही सेना की बहाली जो थी उसको चार साल का कर दिए, इन सब के बावजूद विपक्ष बिखरा रहेगा, कोई दिक्कत नहीं, चुनाव निकाल लेंगे, हिंदू मुसलमान करते हुए चुनाव निकल जाएगा। लेकिन जैसे ही उनको लगा कि अब विपक्ष एकजुट हो गया, तब वो डरे हुए हैं। अब वो डर करके इतना उलझुल काम कर रहे हैं। जैसे अभी भाजपा के एक सांसद ने संसद के अंदर पार्लियामेंट में ये सवाल पूछ दिया, ये मांग उठा दिया कि हिंदुस्तान का जो नाम इंडिया है, तो संविधान को बदल करके इंडिया नाम हटा देना चाहिए। अब बताइए, यहाँ तक ये लोग चले गए हैं। बीजेपी का अपना Twitter हैंडल का नाम है बीजेपी फॉर इंडिया, है ना जी? तो अब अलर बलर अपना जो भी बोलना है लोग बोल रहे हैं, लेकिन सच्चाई यही है कि विपक्ष जो है वो मजबूत है, इंटैक्ट है, और ये आने वाले चुनाव में दिखेगा सबको।
अभी चर्चाएँ ये चल रही है कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार यूपी के फुलपुर से लड़ने वाले हैं। क्या यूपी के फुलपुर से अगर चुनाव लड़ते हैं तो कितना प्रभाव डाल पाएँगे?
अच्छा है ना, अगर बिहार का, बिहार के मुख्यमंत्री इनको सब लोग जानते हैं, देश भर में लोग जानते हैं, तो बिहार में लड़, बिहार के बाहर भी अगर लड़ते हैं तो सिर्फ फुलपुर की बात नहीं है, आसपास के पूरे कॉन्स्टिट्यूएंसी में भी लोगों को एक आत्मविश्वास आएगा, प्लस पूरे उत्तर प्रदेश में और देश भर में। तो ये तो एक रणनीति है और रणनीति अच्छी है कि बाहर से भी लड़ना चाहिए इनको।
विजय सिन्हा का कहना कि वो अगर अपने गृह जिला नालंदा से भी चुनाव लड़ते हैं तो उनकी हार तय है।
अब विजय सिन्हा का कोई मतलब कोई सर पर उनको कहने का है, सुबह उठते हैं जो मन में आता है, चूंकि उनको लग रहा है कि भाई ऊपर से ऊपर के जो उनके आका लोग हैं वो खुश तभी होंगे जब कुछ अलर बलर बयान देंगे, तो तो अपना अलर बलर बोलते हैं। नालंदा से वो हार जाएँगे, अब विजय सिन्हा सब जगह से जीत जाएँगे। कहने की बात है, कहने वाले को कहने दीजिए, उसमें क्या होगा।
तो आपने सुना, ये थे भाकपा माले के विधायक संदीप सौरभ जी, जिन्होंने सीधे तौर पे कहा कि शिक्षकों के मुद्दे को लेकर के, अभ्यर्थियों के मुद्दों को लेकर के मैं लगातार बना रहता हूँ, सरकार को सचेत करता रहा हूँ और इसी वजह से 5 अगस्त को सरकार एक बैठक करने वाली है। बैठक के बाद ये निर्णय लिया जाएगा कि नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी दर्जा दिया जाना है या नहीं दिया जाना है। इस तरह के तमाम अपडेट के लिए देखते रहें ek news24। कैमरामैन पिंटू के साथ मैं मनीष, पटना।